और बाबू लोग का हाल चाल बा? पढ़ाई वढ़ाई बढ़िया चलता? तैयारी चला लगल रहा। अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था एक्ट ऑफ 1793 तक के सभी फीचर्स के बारे में, सभी की पॉइंट्स के बारे में। अब इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चार्टर एक्ट 1813। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि जो है हम एक polity के लिए एक बेहतरीन सीरीज ला चुके हैं आप सभी के बीच, जिसे हम संविधान के ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के नाम से जानते हैं। हालांकि ये सीरीज सिर्फ ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर ही नहीं, पूरी polity पर रहेगी, जो कि एम lakshmikant सर की बुक से बनाए गए हैंड रिटन नोट्स के द्वारा मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो चलिए वीडियो को देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। चार्टर एक्ट 1813, ये जो चार्टर एक्ट 1813 था, इसका सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस पर से सभी प्रकार के व्यापारिक एकाधिकार जो थे उन पर रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया, एक्सेप्ट टी एंड चाइना। चाय का व्यापार और चाइना के साथ व्यापार अब सिर्फ में अब सिर्फ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार था। बाकी अन्य व्यापार के लिए जो है ब्रिटिश के अन्य सदस्य के लिए खोल दिया गया था कि भाई अब आप लोग भी आएं ब्रिटिश से और भारत के साथ व्यापार करना शुरू करें। इसके साथ ही जो क्रिश्चियन मिशनरीज थे उन्हें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भारत में बुलाया गया कि जो है भाई आप आओ। ब्रिटिश सरकार ने उन्हें भेजा मिशनरीज को कि जाओ और ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना शुरू करो, भारत में लोगों को ईसाई धर्म के बारे में शिक्षा प्रदान करो। तथा पश्चिमी शिक्षा, वेस्टर्न एजुकेशन जो हुआ करती थी, जैसे इंग्लिश मीडियम की जो स्टडी हुआ करती थी, वह अभी तक भारत में नहीं आई हुई थी। और ऐसे एक्ट, चार्टर एक्ट 1813 के थ्रू ही पश्चिमी शिक्षा को भी भारत में प्रदान किया गया। तथा यहाँ पर स्थानीय सरकार जो थी, जो देसी रियासतें थी, जिस जैसे राजा महाराजा, जमींदारी प्रथा जो थी, इन सभी लोगों के ऊपर ये स्थानीय सरकार के पार्ट होते थे, भाग होते थे, और इन पर दबाव बनाया गया कि लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूला जाए। अब हम बात करेंगे सबसे इम्पोर्टेंट एक्ट, जो कि चार्टर एक्ट 1833 के नाम से जाना जाता है। ये इसमें सबसे पहला काम यह हुआ कि बंगाल का जो गवर्नर जनरल था अब उसे बदल करके भारत का गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। और सबसे पहले भारत के गवर्नर जनरल जो थे वह थे लॉर्ड विलियम बेंटिक। कौन थे भैया? Lord William Bentinck.
देखिए, अगर वीडियो को अभी लो, आप लोग पसंद कर रहे हो, अच्छा लग रहा हो, आपको समझ में आ रही हो तो चीज़ें, तो फिर आप हमारे वीडियो को सब लाइक करें, शेयर करें लोगों के साथ, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें अगर अभी आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे के न्यू वीडियोस के अपडेट्स के लिए आप हमें चैनल, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए, ये जो भारत गवर्नर जनरल है वह सभी नागरिक मामले तथा सैन्य शक्ति के जो है अधिकारी होंगे। मीन्स कि सभी प्रकार के सैन्य शक्तियों से रिलेटेड मामले, सैन्य से रिलेटेड मामले या फिर नागरिक से रिलेटेड मामले, मामलों को देखने का काम करेंगे। सेकंड फीचर जो है इस एक्ट का वह क्या है कि governor of Bombay and Madras से कानून बनाने की क्षमता लेकर भारत के गवर्नर जनरल को प्रदान कर दिया गया। बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी के जो गवर्नर थे, जो ये लोग अपने प्रेसिडेंसी के लिए लॉ बनाते थे, अब वो लॉ बनाने का काम इनका नहीं रहेगा। अब यह इनसे लेकर के भारत के जो गवर्नर जनरल हैं, मीन्स कि पहले भारत के गवर्नर जनरल कौन है, लॉर्ड विलियम बेंटिक, इनको दे दिया गया, इनको प्रदान किया गया। अब यहाँ पे क्या है कि कानून जो था वह पूर्व कानून नियामक कानून के तहत बनाया जाता था तथा नए कानून एक्ट के तहत बन, बने का, जो कानून अधिनियम कहलाए। ओके, अब आगे चलते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि सेकेंड पॉइंट क्या है, सॉरी थर्ड पॉइंट क्या है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी व्यापारिक कार्य धीरे धीरे खत्म कर दिए गए। 1833 के एक्ट के तहत जो है ईस्ट इंडिया कंपनी जितने भी व्यापार करती थी उन सभी को ब्रिटिश सरकार ने बिल्कुल एकदम पूर्ण रूप से बंद कर दिया तथा पूरी तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी को एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम से जोड़ दिया। कहा कि जो भाई अब आप व्यापार नहीं करेंगे बल्कि अब आप क्या करेंगे, पूर्ण रूप से प्रशासनिक निकाय देखेंगे अंडर द ब्रिटिश गवर्नमेंट. अब जो कंपनी का क्षेत्राधिकार था भारत के अंदर, अब वह ब्रिटिश गवर्नमेंट के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आ गया। इसी के साथ चार्टर एक्ट 33 के तहत सिविल सर्विसेज एग्जाम में अब खुली प्रतियोगिता होने लगी। पहले यहाँ पर केवल जो है अंग्रेज लोग ही एग्जाम्स दे सकते थे, लेकिन अब क्या था, आईसीएस के लिए अब भारतीयों को भी कंपनी ने में किसी भी पद, कार्यालय और रोजगार से वंचित नहीं किया जाएगा कहते हुए सिविल सर्विसेज के लिए ओपन कंपटीशन का प्रावधान जारी किया। इसका लेकिन विरोध हुआ। देखिए, इसका विरोध हुआ, भाई अंग्रेज नहीं ना चाहेंगे कि जो है उनके किसी भी पोजीशन पर या ऑफिस पर जो है कोई भारतीय आकर के वर्क करे, तो वो लोग, उन लोगों ने विरोध किया। विरोध किसने किया? कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने इस प्रावधान का विरोध किया कि सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम एक ओपन कंपटीशन नहीं होना चाहिए, ना ही भारतीयों को इसमें मौका देना चाहिए। इसके बाद एक नया एक्ट आ जाता है जिसे हम चार्टर एक्ट 1853 के नाम से जानते हैं। अब यह जो चार्टर एक्ट 1853 है, यह कंपनी रूल का लास्ट एक्ट है। इसमें गवर्नर जनरल की जो परिषद थी उसको दो पार्ट में बांट दिया जाता है, एक विधायी कार्य लेजिस्लेटिव फंक्शन के रूप में और दूसरा प्रशासनिक कार्य एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन के रूप में। अब देखिए, विधायी कार्य जो था उसमें कुल छः नए सदस्यों को जोड़ा गया जिन्हें विधान परिषद पार्षद के नाम से जानते थे, ठीक है। जिसमें ये बोला गया कि ये जो छः नए सदस्य होंगे इनमें चार इंडियन मेंबर होंगे और एंड वो क्या बनाएंगे, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट बॉम्बे, मद्रास, बंगाल और आगरा से लिए जाएंगे। मतलब एक गवर्नर जनरल की जो परिषद थी उसमें उसको दो पार्ट में बांटा गया, एक एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट देखेगा और एक लेजिस्लेटिव का फंक्शन देखेगा, जिसमें जो लेजिस्लेटिव फंक्शन था उसको उसके सभी कार्यों पर ध्यान देने के लिए भाई छः नए सदस्य बनाए गए। उन छः में से चार सदस्य भारतीय थे जो कि बॉम्बे, मद्रास, बंगाल और आगरा प्रेसिडेंट प्रोविंशियल गवर्नमेंट से लिए गए थे तथा ये जो छः नए सदस्य थे वे विधान पार्षद कहलाते थे। और गवर्नर जनरल के लिए नई विधान परिषद का गठन हुआ। यहाँ पे जो गवर्नर जनरल थे उनके लिए एक नए लेजिस्लेटिव असेंबली का जो काउंसिल का गठन हुआ जिसे हम भारतीय विधान परिषद के नाम से जानते हैं। अब देखिए, ये जो भारतीय विधान परिषद थी ये लोकल रिप्रेजेंटेशन देती थी, इसको लोकल रिप्रेजेंटेशन दी गई और यह एक तरह से मिनी पार्लियामेंट के नाम से भी जाना जाता था। इस भारतीय विधान परिषद को हम मिनी पार्लियामेंट के नाम से भी जानते थे। इनका काम क्या था? इनका काम था विधायिका को संभालना। It means सरकार के विशेष कार्य के रूप में जाना गया। मतलब यह एक ऐसा काम था जो ब्रिटिश सरकार का एक बहुत ही मुख्य इम्पोर्टेंट वर्क माना गया कि भाई लोकल लेवल पर भी अब गवर्नमेंट रिप्रेजेंट करने के लिए भारतीय विधान परिषद बनाई गई है। भारतीयों की प्रॉब्लम्स को समझने के लिए, भारतीयों की प्रॉब्लम्स को कैसे ऑब्जर्व किया जा सकता है, जब उस कमेटी के अंदर, उस समिति के अंदर, उस परिषद के अंदर भारतीय होंगे तभी वो सही चीज़ें, चीज़ों को दिखाएंगे, सही सिनेरियो दिखाएंगे। तो उसी के लिए वहाँ पे छः सदस्यों में चार सदस्य भारतीय नियुक्त किए गए।
अब चलिए देखते हैं आगे। तो शुभारंभ करते हैं। शुभारंभ हुआ खुली प्रतियोगिता व्यवस्था की, जो वही सिविल सर्विसेज का वहाँ पे विरोध हुआ, लेकिन यहाँ पे पूरी तरह से यह इम्प्लीमेंट हो गया। एटीन फिफ्टी थ्री में यह पूरी तरह से खुली प्रतियोगिता व्यवस्था जो थी इंडियंस के लिए, वो सिविल सर्विसेज जो है इम्प्लीमेंट कर दिया गया। अब यहाँ पे मैकाले समिति की नियुक्ति की गई अठारह सौ चौवन में, ताकि वह भारतीय सिविल सेवा की शुरुआत करा सके। तथा कंपनी के शासन का विस्तार जो है असीमित काल तक कर दिया गया कि भाई अब कोई लिमिट नहीं है कि तुम बीस साल दस साल शासन करना है, तो उसके लिए असीमित काल कर दिया गया कि भाई शासन जब चाहेगी तब इसको समाप्त कर सकती है अपने मर्जी से, कभी भी यह यह नहीं है कि आप किसी को रोक सकेंगे। मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत के अंदर शासन देखने का कार्य कर रही थी, इसके टाइम पीरियड को अनलिमिटेड कर दिया गया। लेकिन इसमें यह भी बोला गया इस एक्ट के तहत कि भाई आपके शासनकाल को कभी भी ख़त्म भी किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है, ताकि बाद में कंपनी यह ना कहे कि हम भैया आपके रूल के हिसाब से नहीं चलेंगे, हम आए थे अपनी मर्जी से, हम जो है अपनी मर्जी से काम करेंगे। तो इस तरह का विरोध ना उत्पन्न होने पाए, इसके लिए जो है कंपनी के शासन का विस्तार किया गया। ठीक है, साथ ही साथ उस पर कुछ और कड़े रूल्स लगाए गए कंपनी के ऊपर। ओके, तो आज हम इस वीडियो को यहीं पे क्लोज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमने इस वीडियो के अंदर जो है जो भी हमारा कंपनी रूल था उससे बचे हुए पार्ट्स को हमने कंप्लीट कर लिया है। अब आगे हम ताज का शासन मीन्स कि क्राउन रूल भारत में जो है किस तरीके से रहा है, 1858 एक्ट से लेकर 1947 तक के एक्ट को हम अगले वीडियो में देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर आपके कोई सुझाव या आप किसी अन्य टॉपिक को भी स्टडी करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, नमस्कार।